ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकात दिन निकलते ही जन्वरी सिवा केंद्र में दो लैप्टाप समेट 95,000 की लगी चपत इस वारदात से संसनी मामला जन्पत सहरनपुर के कोत वाली बेहट क्षेत्र के कलस्या की है दर असल जन्वर केंद्र की मालिकाज जैसे ही दुकान पर पहुँचे और दुकान का शटर खुलने लगे तो तीन नग्यात यूवक उनके दो लैप्टाप और एक बैक जिसमें 95,000 रुपे थे लेकर फरार हो गए हलाकि तीनों यूवक सी सी टीवी में कैद हो गए है इस वारदात से क्षेत्र में फैली संसनी जन्वरी सिवा केंद्र सी नकदी लैपटा तथा आने सामान लेकर फरार हुए बाइक सवार तीन बदमाष सी सी टीवी कामरे में कैद हो गए है सूचना पर पहुची कोटपाली पुलिस ने मामली की जाच पर ताल शुरू करती है घटना क्रम के तहट क्षेतर की रहने वाले अनिल ने कलसिया बस्टान के पास जन्वरी सिवा केंद्र खुला हुआ है अनिल के मुताबिक उसके द्वारा मनी बैंक का केश कलेक्ट किया जाता है अनिल के मुताबिक सूमवार के सुबह दुकान खुल कर जैसे ही वेह अंदर पहुचा तीन बदमाशों ने उसका बैग लूट लिया बैग में 90,000 रुपए लेप्ट आफ वा अनिसामान था अनिल का कहना है कि पीछा करने पर बदमाशों ने उसे पिस्टॉल दिखाते हुए फरार हो गए जिसके बाद सूचना पर पहुची पुलिस ने जाज शुरू कर दी भागते हुए तीनों बदमाश सी सी टीवी कामरे में कैद हो गए हैं सी सी टीवी फुटेज के आधार पर पुलिस मामले की जाज कर रही है हलाकि अनले थाने में तहरीर देते हुए लूट का जिकर ना करते हुए इसे ही युव को द्वारा ले जाना बताया है एसस पी दिनेश कुमार पी ने बताया कि सी सी टीवी में कैद तस्वीरों के आधार पर तलास शुरू करती है लबक जाए कितने लोग थे रहाने तीन लोग क्या है एक टिश्टल था या और पर कुछ सब्सक्राइब आपने प्लीस को समुछ ना की अभी कंप्लेन के लंडोरा कोई चक्ति बढ़ी है जगा पड़ता है तिराय पर एक जन सेवा केंद्र कंप्लेनेंट चलाते थे वहां पर आज सुबह सब्सक्राइब अपने दुकान से लैप्टाप और उसमें कुछ कैश भी था लेके अपने मोटर सेकल में रखे थे फिर वापस दुकान के और चले गे थे इतने में पीचे और उसके जहांस करके अफेयर लिखा जा रहा है तुरण उसमें अभी फॉमिंग भी करें रहे हैं चेकिंग भी कराए गया है जल्दी से जल्दी केस को औरकोड किया जाए